Hi guys, welcome back to my YouTube channel and I hope you in great health guys. So today's cue card is describe an exciting experience in your life. तो यहाँ पर हमने एक ऐसे एक्साइटिंग एक्सपीरियंस के बारे में बताना अपनी लाइफ में जो हमें काफ़ी पसंद है। And sub cues are what it is. तो यहाँ पर हमने बताना है कि कौन सा एक्सपीरियंस है। Next is when and where it occurred. तो यहाँ पर हमने बताना है ये कब और कहाँ हुआ था। नेक्स्ट is what happened. तो यहाँ पर हमने थोड़ा प्रोसेस बताएंगे कि इसको हमने कैसे किया था। And the last one is explain what was so exciting about it. तो एंड में हमने रीज़न बताना कि वो हमें इतना एक्साइटिंग क्यों लगता है। So before we start the sample answer guys, please hit the subscribe button and don't forget to share this video. So let's begin the sample answer guys. Life is full of many exciting experiences, some of which we tend to forget, but as for others we remember them for a long time. तो यहाँ पर हमें बताया जो लाइफ हमारी उसमें काफ़ी ज़्यादा हमारे एक्साइटिंग एक्सपीरियंसेस होते हैं। वो एक्सपीरियंस कुछ ऐसे होते हैं जो हम भूल जाते हैं टाइम के साथ, बट कुछ हमें हमेशा याद रहते हैं। Today I would like to talk about such an experience involving riding on a boat which I will never forget. तो यहाँ पर हमने ये बताया कि यहाँ पर मैं आपके साथ एक ऐसा एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता हूँ जो मैं कभी भूल नहीं सकता। वो एक्सपीरियंस क्या है? Riding a boat. It was during a long summer holiday about 5 years ago when my university had just closed and I decided to visit one of my best friend's hometown at his invitation in order to see one of the biggest lakes of my country. तो यहाँ पर हमने बताया कि ये समर ब्रेक की बात है, आज से लगभग पाँच साल पहले की बात है, जब मेरी यूनिवर्सिटी क्लोज़ हो गई थी, छुट्टियाँ थी, तो मैंने क्या डिसाइड किया कि मेरे दोस्त ने मुझे बुलाया था अपने घर पे, तो मैं वहाँ पर गया था उसको विज़िट पे करने, और मैं बहुत एक्साइटेड था कि मैं one of the biggest lake देखूँगा हमारी कंट्री में जो है। The lake was very famous not only because of its huge size but also because of its crystal clear water. तो यहाँ पर हमने बताया कि जो लेक काफ़ी ज़्यादा फेमस थी because उसका एक रीज़न तो यही था कि वो काफ़ी बड़ी थी, पर उसके अलावा क्या है कि उसका जो वाटर है वो काफ़ी ज़्यादा साफ़ सुथरा भी है। Anyway, I was very excited about my visit to see the lake, but little did I know that even more excitement and surprise were waiting for me. तो यहाँ पर हमने बताया कि मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड था लेक को देखने के लिए, बट उसके अलावा भी एक सरप्राइज़ था मेरे लिए जो मेरे लिए वेट कर रहा था, जो मेरे को बिल्कुल भी एक्सपेक्टेड नहीं था। In fact, after arriving at my friend's home town when he took me to the lake, I could see a brand new white and motor driven boat was waiting for us to ride. तो यहाँ पर हमें बताया कि जब मैं उसके होम टाउन पहुँचा अपने दोस्त के, तो वहाँ पर मैं हम फिर लेक पे गए और वहाँ पर मैंने देखा कि एक ब्रांड न्यू वाइट कलर की मोटर ड्रिवन बोट खड़ी है जो हम राइड करने वाले थे। However, the problem was I never had a boat journey before, nor did I know any swimming. तो यहाँ पर हमने बताया कि बस एक प्रॉब्लम थी कि, कि उससे पहले मैंने कभी बोट जर्नी की नहीं थी, मैंने कभी बोट राइड की नहीं थी, और उसके अलावा क्या है कि मेरे को बिल्कुल भी स्विमिंग नहीं आती थी।
But my friend was indeed brave and he assured me that nothing would happen. तो यहाँ पर हमने बताया जो मेरा फ्रेंड वो काफ़ी बहादुर है, तो उसने मेरे को श्योरिटी दी कि कुछ भी नहीं होगा। So our boat journey started and in no time I found myself far away from the lake shore. तो यहाँ पर हमने बताया कि फिर हमारी जो बोट जर्नी भी शुरू हो गई और कुछ ही टाइम में हम क्या समंदर के बीच, लेक के बीच में चले गए, जो किनारा था उससे काफ़ी दूर चले गए। The exciting thing was that I could actually see the fishes swimming around us through the clear water of the lake. तो यहाँ पर हमने बताया कि जो फिशेस को मैं देख सकता था स्विमिंग करते हुए कि वो कैसे तैर रही हैं, क्योंकि वाटर काफ़ी ज़्यादा क्लियर था, साफ़ सुथरा था और ये मेरे लिए काफ़ी एक्साइटिंग चीज़ भी थी। In a second I forgot about my fear and wanted to catch some of those big fishes, but my friend prevented me. तो यहाँ पर हमने बताया कि कुछ ही सेकंड्स में क्या जो मेरा डर था वो सारा दूर हो गया और मैं चाहता था कि कुछ जो बड़ी मछलियाँ उनको मैं पकड़ूँ, बट मेरे फ्रेंड ने मेरे को रोक दिया। Anyway, it was indeed a once in a lifetime kind of exciting experience for me because I never traveled by boat before. तो यहाँ पर हमने बताया कि इसमें कोई दो राय नहीं कि वो मेरा एक बहुत ही once in a lifetime मतलब इसकी बहुत ही ज़्यादा एक बड़ी एक्सपीरियंस था जो मेरे को हमेशा याद रहेगा, क्योंकि इससे पहले मैंने कभी भी बोट से ट्रैवल नहीं किया था। Besides, when I was in the middle of the lake, I felt like the sky was only covering the lake like a tower. तो यहाँ पर हमने बताया इसके अलावा जब मैं मिडल में पहुँच गया लेक के तो ऐसा लग रहा था कि जैसे स्काई ने पूरे जो लेक को एक टावर की तरह कवर किया हुआ है। I also felt like the fishes wanted to talk to us and befriend us when they were swimming around our boat. तो यहाँ पर हमने देखा कि मेरे को ऐसा भी लग रहा था कि जैसे जो मछलियाँ थी वहाँ पर, जो फिशेस थे वो हमारे साथ बात करना चाहती थी जब वो हमारे बोट के राउंड तैर रही थी। Finally the chirping of the birds over our heads felt like they were singing to greet us in their world. तो यहाँ पर हमने देखा कि फाइनली एंड में ऐसा लग रहा था कि जो बर्ड्स थे उनकी जो वॉइस थी चर्पिंग ऐसी लग रही थी कि जैसे वो हमारा वेलकम कर रही हैं, हमें ग्रीट कर रही हैं अप, हम अपनी दुनिया में। तो दैट्स इट गाइस, ये था हमारा sample answer regarding this cue card. I hope आपको ये अच्छा लगा होगा। So before you exit the video guys, please hit the subscribe button and don't forget to share this video, and I will catch you in the next one. Till then take care and good luck with your preparation guys. Thank you.